और एक बड़ी खबर आपको देते हैं, Varanasi ज्ञानवापी पर दो अहम सुनवाई। ASI ने सर्वे रिपोर्ट के लिए मांगे 15 दिन। आज जिला कोर्ट सुनाएगा फैसला। व्यास जी के तहखाने पर होगी अहम सुनवाई। तहखाना डीएम को सौंपने पर फैसला आएगा। मुस्लिम पक्ष पर लगाया था कब्जे का आरोप। जिला कोर्ट फैसला सुनाएगा। व्यास जी के तहखाने पर एक अहम सुनवाई होने वाली है। आपको ये बता दें, मुस्लिम पक्ष पर कब्जा करने का आरोप लगाया था, तो ASI सर्वे ने 15 दिन के लिए रिपोर्ट मांगी है। जिला कोर्ट इसका फैसला सुनाएगा। तो तहखाना डीएम को सौंपने पर फैसला आएगा। ज्ञानवापी से जुड़ा हुआ ये फैसला, दो अहम सुनवाई आज होगी। ASI ने सर्वे रिपोर्ट के लिए 15 दिन मांगे हैं। आज जिला कोर्ट अपना फैसला सुनाने वाला है। ज्ञानवापी पर दो अहम सुनवाइयां हैं। व्यास जी तहखाने पर भी अहम सुनवाई होने वाली है। अनुज इस वक्त हमारे साथ ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ चुके हैं। अनुज, दो अहम सुनवाइयां हैं, 15 दिन का समय भी मांगा गया है और तहखाने डीएम को सौंपने पर फैसला भी सुनाया जाना है। क्या जानकारी आज के फैसले को लेकर, कब ये फैसला आएगा?
बिल्कुल, जिला अदालत को ASI को कल रिपोर्ट सौंपनी थी, लेकिन हम आपको बता दें लगातार 3 महीने तक चली इस ASI सर्वे के बाद तमाम जगहों की सर्वे की टीम थी, हैदराबाद, दिल्ली, लखनऊ, Varanasi, पटना की टीमें थी, जिन्होंने 50 सदस्यीय टीम ने मिलकर 3 महीने तक सर्वे का काम किया। लेकिन उसके बाद कल फिर उनको रिपोर्ट सौंपनी थी, लेकिन अभी तक उनकी रिपोर्ट तैयार नहीं हुई, क्योंकि जो रिपोर्ट का काम है वो बहुत बारीकियों का काम है। जिस तरीके से सर्वे का काम बहुत बारीकियों से होता है, उसी तरह रिपोर्ट का भी काम बहुत बारीकियों से होता है। इसलिए रिपोर्ट बनाने के लिए 15 दिन का और एप्लीकेशन डाला गया है, समय बढ़ाने के लिए गुजारिश की गई है जिला अदालत से। साथ ही साथ जो तहखाना है वहां पर जब सर्वे के दौरान तहखाने की साफ सफाई की गई तो कहीं ना कहीं हिंदू पक्ष को उस पर डर है कि मुस्लिम पक्ष उसको कब्जा ना कर ले, इसलिए उसके लिए भी उन्होंने एक एप्लीकेशन जिला अदालत में डाला था कि उस तहखाने की देख रेख जिला अदालत को सौंप दिया जाए, क्योंकि लगातार 1993 तक व्यास जी का परिवार जो है उस तहखाने पर काबिज रहा है, काम करता रहा है। लेकिन अब जिस तरीके से तहखाना की साफ सफाई हुई, साफ सफाई के बाद अब वो तहखाने कहीं ना कहीं उनको डर है, उनका आरोप है कि मुस्लिम पक्ष उसको कब्जा ना कर ले, इसलिए जिला अधिकारी को उसको सौंपने की बात की जाए। तो ये महत्वपूर्ण फैसला है जो आज तकरीबन 2 बजे करीब में जिला अदालत में सुना जाएगा, उसके बाद आदेश दिया जाएगा।
बिल्कुल, शुक्रिया आपका अनुज तमाम जानकारी देने के लिए।